Hello friends, welcome to VIEWkiPaathshala। आज हम करने जा रहे हैं कि electronic configuration कैसे लिखते हैं with the help of quantum numbers वाली electronic configuration. इसके लिए हमें Aufbau Principle और Hunds Rule हमें पता होना चाहिए। इनकेस अगर आपको नहीं पता है तो उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे डाल दिया है, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। Let's start with electronic configuration. अब electronic configuration लिखने के लिए हमें Aufbau Principle से ऑर्डर पता है कि सबसे पहले वन एस फिल होता है, उसके बाद टू एस फिल होता है, देन टू एस के बाद two P, three S, three P, four S, three D and then four P. वैसे तो हमारा काम सिर्फ यहीं तक बन जाता है थ्री डी में, लेकिन फोर पी या उसके बाद भी अगर हमारे electronic configuration अगर आएगी हम इजीली लिख सकते हैं based on this logic. Let's see. एक छोटी सी चीज हमें जो और यहाँ पे पता होनी चाहिए वो ये है कि S में हमारे पास मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, P में हमारे पास मैक्सिमम छह इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं और D में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स दस एंड F में फोर्टीन। अभी फिलहाल F वाला यूज नहीं होगा, बट ऑब्वियसली हम इनको देखते हैं। अब पहला इलेक्ट्रॉन या पहला एलिमेंट बेसिकली हमारा होता है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का Z जो होता है वो वन होता है। अब एक Z is equal to one का मतलब है कि एक इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन को सबसे पहले वो वन में, वन एस में जाएगा। वन एस में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन था, हमने इजीली वन एस वन इसको फिल कर दिया। इसके बाद हीलियम, हीलियम का Z is equal to two होता है। अब Z is equal to two के लिए पहला इलेक्ट्रॉन जो है वो वन एस में जाएगा, तो हमने वन एस में और मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स थे तो हमने डायरेक्टली वो दो इलेक्ट्रॉन्स वन एस में डाल दिए, तो वन एस टू इसकी electronic configuration हो जाएगी। अब हम देखते हैं लिथियम। लिथियम का Z is equal to three है। Z is equal to three के लिए अब तीन इलेक्ट्रॉन्स है हमारे पास। Z is equal to three का मतलब है atomic number three which is three electrons. तीन इलेक्ट्रॉन में से वन एस जो है, S दो इलेक्ट्रॉन्स ले लेगा। वन एस का मतलब है फर्स्ट ऑर्बिट का, तो फर्स्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे, जो कि चले गए। नाउ फर्स्ट ऑर्बिट में जब ये दो इलेक्ट्रॉन्स चले गए हैं, हमारे पास तीन में से दो यूज हो गए, एक बचा है। एक जो नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन है वो कहां जाएगा, नेक्स्ट ऑर्बिटल इज टू एस, तो ये टू एस में वन चला जाएगा। इसी तरह से हम बेरिलियम का कर लेते हैं। बेरिलियम में Z is equal to four होता है। Z is equal to four के लिए हमारा वन एस टू, दो इलेक्ट्रॉन चले गए, चार में से दो बचे, टू एस में दो आ सकते हैं, टू एस टू लिख देंगे हम। इसी तरह से बेरिलियम के बाद हमारा आता है बोरॉन। बोरॉन में Z is equal to five, फाइव के लिए वन एस टू, क्योंकि पांच में से दो इलेक्ट्रॉन चले गए वन एस में, ये कंप्लीटली फिल हो गया है। उसके बाद हमारे पास तीन इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं क्योंकि दो यूज हो गए थे, तीन इलेक्ट्रॉन्स में से फिर से दो चले जाएंगे टू एस में। अब हमारे पास बचा है एक इलेक्ट्रॉन, तो एक इलेक्ट्रॉन अब जाएगा next orbital which is two P, तो ये टू पी वन इस तरह से हो जाएगा। बोरॉन के बाद कार्बन, कार्बन का Z is equal to six. इसी तरह से अब बेसिकली हमें क्या, हमें देखो क्या पता चल रहा है कि एक एक करके इलेक्ट्रॉन आगे आगे वाले ऑर्बिटल में आता जा रहा है। P में मैक्सिमम हमारे छह इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, तो यहां पर Z is equal to six के लिए पहले वन एस में दो इलेक्ट्रॉन्स चले गए, हमारे पास चार बचे, बचे हुए चार में से फिर से दो चले गए टू एस वाले एस में, तो फिर से अब हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं। अब ये जो बाकी के दो इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं सीधा सीधा टू पी में जाएंगे, तो हमने टू पी टू कर दिया इसको। हम नाइट्रोजन लिखेंगे Z is equal to seven, one S two, two S two, चार इलेक्ट्रॉन्स यूज कर लिए हमने, सात में से चार यूज कर लिए, चार के बाद हमारे पास तीन बचे हैं, तो टू पी थ्री। इसका हम वैलेंस शेल, इन सब के वैलेंस शेल कॉन्फ़िगरेशन अगर हम ऑर्बिटल के टर्म्स में बनाएंगे तो टू एस में हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और टू पी में तीन ऑर्बिटल में से एक इलेक्ट्रॉन है। कार्बन के लिए हमारे पास टू एस के जो वैलेंस ऑर्बिट होगा, वैलेंस शेल होगा, वो सेकंड होगा, क्योंकि लास्ट इलेक्ट्रॉन जो है वो सेकंड पीरियड में ही आया या फिर सेकंड शेल में आया, तो पूरा का पूरा जो आपका ऑर्बिट हो जाएगा, पूरा का पूरा आपका शेल हो जाएगा, वो वैलेंस शेल है। तो टू एस में दो इलेक्ट्रॉन्स हमने दिखा दिए, टू पी में हमने तीन इलेक्ट्रॉन्स यहां पर शो कर दिए, दो इलेक्ट्रॉन्स शो कर दिए इस तरह से। सेम हम नाइट्रोजन में कर सकते हैं और वन टू थ्री। सो ये हमने ये सेकंड वाला इलेक्ट्रॉन इसके साथ क्यों नहीं लिखा और ये तीनों में से एक किसी एक के साथ फिर से पेयर क्यों नहीं किया, ये हमने Hunds Rule में देखा था, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसको चेक कर सकते हैं। ऑक्सीजन करते हैं, Z is equal to eight, Z is equal to eight में बेसिकली वन एस टू आ जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन चले गए, छह बचे, बाकी का सेकंड में जाएगा two S two, two S two के बाद दो इलेक्ट्रॉन्स और चले गए हैं तो आठ में से चार चले गए, चार बचे। टू पी में छह आ सकते हैं, हमारे पास चार हैं तो चारों के चारों टू पी में चले जाएंगे, तो टू पी फोर हो जाएगा। इसका अगर हम वैलेंस ऑर्बिटल देखते हैं तो एक, दो, तीन एंड चार, इस तरह से हम पेयरिंग करके दिखा देंगे। सिमिलरली हम ऑक्सीजन के बाद फ्लोरीन का कर सकते हैं। फ्लोरीन में Z is equal to nine आ जाएगा, हम ये देख रहे हैं कि हम बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन में जब हम एक एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा डालते गए, क्योंकि एलिमेंट आगे बढ़ता गया periodic table में, सो यहाँ पर एक एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आता गया और उस एक एक इलेक्ट्रॉन को हमने लास्ट में पी में हम फिल करते जा रहे हैं, क्योंकि अभी पी जो है पूरा फिल नहीं हुआ है। पी में मैक्सिमम छह इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, हमारे पास अभी एक, दो, तीन या चार ही हैं। तो अब इसमें इस पैटर्न के हिसाब से भी अगर आप देखो तो लास्ट में हमारी Configuration क्या चेंज हो जाएगी, सिर्फ टू पी फाइव हो जाएगा। तो one S two, two S two, two P five, ये हमारी Configuration हो गई। और वैलेंस ऑर्बिटल की Configuration देखते हैं, वन टू, क्योंकि टू एस में टू थे और उसके बाद ये तीन, और इन तीनों में हमारे पांच electrons आ जाएंगे, वो हमने पांच electrons इस तरह से शो कर दिए। अब हमारे पास नोबल गैस आ रही है विच इज नियॉन, और नियॉन का Z जो है वो टेन होता है। नियॉन का Z is equal to ten के लिए सबसे पहले इलेक्ट्रॉन जाएगा वन एस में, और वन एस में दो electrons आ सकते हैं, हमारे पास आठ बच जाएंगे। आठ के बाद हमारा ऑर्बिटल आता है टू एस, टू एस में मैक्सिमम दो electrons हो सकते हैं, हमने दो रख दिए। अब दस में से हमने टोटल चार electrons को यूज कर लिया है, हमारे पास छह बचे हैं। अब जो टू पी आएगा, टू पी में डायरेक्टली हम छह लिख देंगे, और इसको हम बनाएंगे कैसे, टू एस का दो इलेक्ट्रॉन ये रहे, एंड देन टू पी के तीन orbitals में एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह electrons ये रहे, तो ये हमारा टू पी हो गया। सोडियम करेंगे अगर, Z is equal to eleven होता है, वन एस टू, दो electrons चले गए, टू एस टू और दो electrons चले गए, टोटल चार electrons जा चुके हैं, सात बचे हैं। टू एस के बाद आएगा टू पी, हमारे पास सात electrons बचे थे, टू पी में मैक्सिमम छह आएंगे, हम छह के छह पुट कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा ऑर्बिटल आ रहा है टू पी के बाद Aufbau Principle के अकॉर्डिंग, वो है थ्री एस। तो थ्री एस में हमारे पास अब सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन बचा है, क्योंकि दो और दो चार और छह दस, दस electrons हम यूज कर चुके थे, हमारे पास टोटल electrons कितने हैं ग्यारह, तो यहाँ पे हमने थ्री एस वन लिख दिया एंड देन ये थ्री एस में एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। मैग्नीशियम का इसी तरह से Z is equal to twelve में हमारा one S two, two S two, two P six, three S two हम लिख सकते हैं, क्योंकि अब थ्री एस में जो नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन आएगा बेसिकली वो थ्री एस में मैक्सिमम दो आ सकते थे, तो दूसरा इलेक्ट्रॉन आ गया। इसके लिए वैलेंस ऑर्बिटल कैसे लिखेंगे, इस तरह से। अब aluminium Z is equal to thirteen, Z is equal to thirteen के लिए one S two, two S two, two P six, दस electrons हम यूज कर चुके हैं, तेरह हैं, तेरह में से नेक्स्ट थ्री एस में जाएंगे, थ्री एस में दो आ गए, थ्री एस के बाद थ्री पी में आ जाएगा। तो इसका जो ये वैलेंस ऑर्बिटल डायग्राम होगा वो कुछ इस तरह से दिख जाएगा।
ये एक इलेक्ट्रॉन आ गया इसमें, ये हमारा थ्री पी है। तो इसी तरह से बेसिकली हमारे सारे के सारे ऑर्बिटल की कॉन्फ़िगरेशन चलती रहेगी और इजीली हम सबकी कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं। करते करते हम ट्राई करते हैं कि लास्ट जो कैल्शियम का एक बार लिख लेते हैं which is Z is equal to twenty. Twenty में हमारा देखो one S two, two S two, चार electrons चले गए। चार के बाद अभी हमारे पास काफी electrons बचे हैं, तो हमने टू पी में भी सिक्स डाल दिया, दस electrons यूज हो गए, दस बचे हुए हैं। टू पी के बाद थ्री एस यूज होगा, तो थ्री एस में हमने दो रख दिए। अब हमारे पास टोटल electrons यूज कितने हो गए थे, बारह, बचे हैं आठ। उसके बाद थ्री पी में जाएगा, थ्री पी थर्ड ऑर्बिट का पी ऑर्बिटल, पी ऑर्बिटल में छह आएंगे, हमने छह रख दिए। इसके बाद हमारा जब ये पूरे के पूरे भर चुका है, हम काउंट कर लेते हैं एक बार, दो और दो चार और छह दस और आठ अठारह, अठारह electrons हो चुके हैं, दो बचे हैं। थ्री पी के बाद फोर एस में जाएगा तो ये फोर एस टू हो जाता है और डायरेक्टली हम इसको वैलेंस शेल को हम इस तरह से फोर एस टू के साथ दिखा सकते हैं। अब देखते हैं डी ऑर्बिटल में कैसे हम फिलिंग करते हैं। तो डी ऑर्बिटल के लिए जो हमारा पहला एलिमेंट है that is scandium and Z is equal to twenty one. Z is equal to twenty one के लिए अब बार बार इतनी बड़ी कॉन्फ़िगरेशन लिखना एक थोड़ा सा कम्बरसम टास्क है या फिर थोड़ा सा मुश्किल टास्क है। इसके लिए हमारी जो एक नेक्स्ट नोबल गैस आती है नियॉन के बाद, वो आती है आर्गन, जो कि आती है एटीन्थ पे। यहां पर इतना अगर हम कॉन्फ़िगरेशन देखें तो दो और दो चार और छह दस और दो बारह और छह अठारह, ये वाली कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी आर्गन की। तो हम डायरेक्टली यहां पे लिख सकते हैं आर्गन एंड ऊपर लिख देंगे 18, कि हमने 18 electrons यहां तक दिखा दिए। अब हमारे पास बचे हैं सिर्फ तीन electrons. तीन electrons में थ्री पी तक हमने आर्गन 18 में थ्री पी तक लास्ट फिल किया था। थ्री पी के बाद फिल होने के लिए अब हम चलते हैं next orbital which is four S. Four S में दो आ जाएंगे। ये 20 electrons यूज कर लिए हैं, उसके बाद अब हम थ्री डी में फिलिंग करेंगे, ये आ जाएगा थ्री डी वन। तो अगर हम इसको लिखना चाहते हैं तो फोर एस में टू इस तरह से आ जाएगा और थ्री डी हमारा बना हुआ है एक दो तीन चार पांच, इसमें पहला इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएगा। स्कैंडियम के जैसे हम एक बार मैंगनीज को ट्राई करते हैं बनाने का। मैंगनीज हमारा होता है Z is equal to twenty five. Z is equal to twenty five में हमने आर्गन 18 कर दिया। आर्गन 18 करने के बाद 18 electrons यूज हो चुके हैं, 7 बचे हैं। आर्गन खत्म होता है थ्री पी पे, थ्री पी के बाद हमारा आएगा Aufbau Principle के अकॉर्डिंग फोर एस। तो फिर से हमने फोर एस में दो electrons रख दिए, टोटल अब हमने 20 यूज कर लिए, बचे हैं 5। तो थ्री डी में 5 के 5 आ जाएंगे। ये हमारा फोर एस हो गया और ये हमारा अब इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, ये थ्री डी हो जाएगा। सो इस तरह से बेसिकली हम बहुत इजीली कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं किसी भी एटम की, किसी भी एटॉमिक नंबर की, क्योंकि हमें पता है Aufbau Principle के कौन सा ऑर्बिटल किसके बाद फिल होगा। हम सीधा सीधा वो ऑर्बिटल उठाएंगे एंड उसमें फिलिंग कर लेंगे। बट कुछ कुछ एलिमेंट्स में हमारा कॉन्फ़िगरेशन में थोड़ा सा चेंज आ जाता है, उसको हम कहते हैं कि उन कॉन्फ़िगरेशंस की एक्सेप्शन होती है। वो एक्सेप्शन क्या होती है, कैसे आएगी, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, comment, share and subscribe to our channel. Thank you very much.